आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि किस तरहां से आप लोग किसी भी ऐसे चानल के उपर एक्षन ले सकते हो जिसने आपकी वीडियो को स्टोल किया हो या आपकी वीडियो चुराई हो आप लोगों ने ऐसी बहुत सारी जो है वो चैनल जेके होंगे जो किसी और का कंटेंट उठाकर अपने चैनल के उपर अप्लोड करते हैं में भी ये सिच्वेशन कभी आपके साथ भी अकर हो सकती है कि आप जो कंटेंट अपने चैनल के उपर अप्लोड कर रहे हो उसी कंटेंट को कोई और डाउनलोड करके अपने चैनल के उपर अप्लोड करें और आपकी महरत जो है वो अपने चैनल के उपर अप्लोड करके उ से जो आपा फाइदा ले अच्छा ऐसा करना बिल्कुल भी YouTube की policy के against है मतलब यह कि अगर कोई बंदा किसी क्या content use करना चाहता है तो सबसे पहले उसको चाहिए कि वो उस बंदे से permission ले ठीक है अगर permission नहीं लेता तो उसको यह चाहिए कि वो वाली वीडियोज यूज करें जो के creative comments के section में होती है और उन वीडियोज को आप एडिट करके अपने channel के उपर upload कर सकते हो लेकिन अगर कोई बिना permission के आपकी वीडियोज को डाउनलोड करके अपने channel के उपर upload कर लेजिए और साथ में bell icon को press करना बिलकुल भी मत भूलिएगा so without missing any more time let's get started यहां पर मैंने एक channel open करके रखा हुआ है जो के बिलकुल फाइजा वसीम के नाम से ही create किया करया है लेकिन यह बिलकुल भी मेरा चैनल नहीं है ठीक है आप लोग इसका लोगो पी पहले बिलकुल मेरे तरह ही था लेकिन मैंने इसका लोगो जो है वो इस बंदे ने change कर दिया इसका channel आड बिलकुल मेरे तरह ही है इसके लावा इसे channel भी मेरे नाम से ही create किया है यहां पर बहुत सारी videos available हैं जिनमें से बहुत सारी मेरे चैनल के अप्लोड़ेट हैं और बहुत सारी इसने खुद नहीं जो है वो में भी किसी और चैनल की उठाई हो I don't know तो आज की वीडियो में हम इस channel के ऊपर एक strike send करेंगे और वो किस तरह से send कर सकते हैं बात करेंगे मैंने इस वाली वीडियो को इस वीडियो को मैंने next step में open किया है ठीक है इसको अगर मैं play करकर दिखा हूं तो यह बिलकुल मेरी ही video है आप लोग देख सकते हो मैं इसको play क करती हूं तो आप लोग ने देखा कि बिलकुल मेरी वीडियो है इसने कोई editing नहीं की कुछ भी नहीं बस as it is मेरी वीडियो उठाई और अपने चैनल के ऊपर upload कर दी तो अगर मैं इस channel को copyright strike send करना चाहती हूं तो वह मैं किस तरह से करूंगी जब आप इसको scroll down करते हो तो य यहां पर आप लोगों ने क्लिक कर देना है रिपोर्ट करने के बाद यहां पर आपको काफी साल अप्टिन्स मिलते है वह आप से पूछते है कि आप किस टाइप की रिपोर्ट करा चाते हो तो यहां पर मैंने क्लिक करना है second last option पे infringes my rights ठीक है मैं इसके ओपर क्लिक कर दिय यहां पर आपको मिलेगा उसके बाद एक drop down menu इसके उपर अगर मैं क्लिक करते हूं तो यहां पर आप लोगों को काफी तीन options मिलेंगे जिनमेंसे आप लोगों ने first वाले option के उपर क्लिक कर देना है अगर कोई बंदा आपकी वीडियो को उठा कर बिना permission के अपने चानल के अपने next के उपर क्लिक कर देना है ठीक है जैसे ही आप next के उपर क्लिक करोगे तो वो आपको जंप करवा देगा एक next tab में ठीक है यहां पर में पास next tab open हो चुका है और यहां पर मुझे option मिल रहा है submit a copyright complaint इसके उपर मैंने क्लिक कर दिया और यहां पर में मेरे पास driver एक new page यहां पर simple मैंने क्लिक किया I am not a reward और मैं इसको submit कर देती हूँ Submit कर देने के बाद यहां पर मुझे काफी सारे options नजर आ रहे है copyright infringement notification के what is the issue यहां पर मुझे issue मैता है कि issue क्या है क्या है क्या उस बंदिने मेरे साथ जो है वो कौन सी problem है ठीक है actually मैं लोग बात करें तो यहां पर second last option मेरे साथ मेरे साथ प्रॉब्लम है copyright infringement का तो यहां पर मैंने second last option को select कर लिया क्यूंकि सम्वन कोपी माई क्या है जो मैंने क्यीट किया उसने वह प्यापी कर लिया without my permission ए Primक्रीर का सकते हैं ले प私 है प्रॉडम में ब्ली हो यहां होई यहां की सब्सक्रावरे साथ यहां ऑच किया है तो last और देखने को मिलता है डिन में हमाँ वीडियो भी रिवै। यहाँ पर मुझे उस वीडियो का लिंक देना है और जेखने को मिलता है , यहाँ से मैं खांगी यहाँ वू दो तरह इने rups eh ंफ करते हुछ इसको फिलाल मही रहा है यह से drop down menu है यहां पर आप लोगों ने अपनी प्रॉब्लम को शेयर कर देना है कि इसने आपकर क्या चीज़ कॉपी किया है तो यहां पर इसे मेरी वीडियो कॉपी किया है तो मैं फर्स वर उप्शन सेलेक्ट कर रही हूं ठीक है दन उसके बाद यू यू ट्यू यू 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 अगर यही वीडियो मेरे चानल के उप्लोड है तो मुझे इसी वीडियो का लिंक महां पर देना है मेरी ओरिजिनल वीडियो का तो पर इस वाली वीडियो का टाइटल कॉपी करके अपने पास सर्च करते हूं कि वह कहां पर है क्यूंकि मेरे चानल के उपर भी 300 वीडियो से जादा अप्लोड हो चुकी है तो लाजमी सी बात है सर्च करने में प्रॉब्लम होती है तो यहां पर हमें सर्च आइकन मिलता है यहां पर मैंने टाइटल पेस्ट किया और अंडर प्रस किया यह मेरा ओरीजनल चैनल है ठीक है इसके ऊपर यह देख सकते हो आप लोग यह मैंन इसका लिंक चाहिए तो इसको मैं नेक्स टाइप में उपन करती हूं और इसका लिंक मैंने यहां से कंट्रोल सी कर दिया ठीक है और हम लोग दुबारा पर चलते हैं और यहां पर मैं ऑन्ग करके अपनी और औरेजिनल वीडियो का यृ यहां पर कॉप्य कर दिया पेस्ट क इंटार वीडियो में कोपी किया है नहीं से आपटर ईंटार उन फॉर इंटार वीडियो के एक बद्देज जागे अगर उस थे वीडियो के भी यहां पर यॉर्ल दे सकते हो तो यहां पर मेरे चैनल की बहुत सारी वीडियो हैं तो मैं यहां से बाकी वीडियो को भी ले लेती हूं उनका लिंक जैसा कि यह वाली वीडियो अगर मैं इसको यहां से कॉपी करके ओपिन करूं नेक्स टैब में तो बिल्कुल यह वाली वीडियो भी मेरी है, इसका लिंक मैंने यहां से control C करके copy कर लिया, ठीक है, और चलते हैं, यहां पर URL यहां पर मैंने पेस्ट कर दिया, और अब मुझे इसका original link भी paste करना है, जो कि मेरी original वीडियो होगी, तो वो भी मुझे copy करनी है, तो चलिए पहले मैं इसका title copy कर लेती हूँ, और अपने channel के पर search करती हूँ, कि मेरे channel के पर वीडियो कहाँ पर है, search bar में जाती हूँ, control V करती हूँ, enter press कर दिया, और यह रही मेरी actual video, तो इसका link मैं copy कर लेती हूँ, control C, ठीक है, और इसको यहाँ से मैं आप close किया, इसी तरहां से आप लोगों की जितने भी videos जो हैं, वो copy की गई है, वो आप यहाँ पर another video करके add कर सकते हो, यहाँ पर मैंने, वैसे तो बहुत सारी videos हैं उस channel के उपर, जो के मेरे channel की copy की गई है, लेकिन मैंने 3 videos के link यहाँ पर add कर दी है, ठीक है, अब नीचे scroll down करते हूँ, तो यहाँ पर आप लग देख सकते है, to submit a copyright infringement notification, please complete the following required fields, यहाँ पर आप दोगो ने बाकी fields को भी जो है, वो देना है, tell us about yourself, copyright honor name, YouTube user, और full legal name, अचा यहाँ पर YouTube का जो आपना username है, वो यहाँ पर आपना add करना है, मैं add कर जाती हूँ, फाइजा वसीम, क्योंकि मेरा channel भी फाइजा वसीम के नाम से है, authority to make this complaint, यहाँ पर आपने अपन देना है, अगर यहाँ पर show नहीं है, लेकिन यहाँ पर में पास already पहले से मेरा email address show हो रहा है, जहाँ पर यह star है, show यह fields required must है, इनको must आपने fill करना है, यह full legal name, a first and last name, not a company name, तो मेरा first and last name जो है, वो फाइजा वसीम ही है, select the address, यहाँ पर आप लोग ने अपना address type कर देना है city type कर देना है, then area, country, so country मेरा Pakistan है, और आपने यहाँ पर अपना zip code एड़ करना है, zip code उसके बाद आपना phone number type करना है, और fax अगर है आपके पास, उसके बाद आपने यह सारी required fields को check कर देना है, और यहाँ पर आप लोगों ने अपना नाम type कर देना है, right, then I am not a reward and submit a complaint, right, मैंने submit a complaint के ओपर click कर दिया, और जैसे मैंने submit के ओपर click किया तो यह मुझे कह रहा है, thank you for your submission, please note that if more information is needed to process your takedown request, we will email the address associated with your account along with an additional email address that you may have provided, okay, यहाँ पर अब जो भी वो action लेंगे वो मुझे email करकर बता देंगे, तो चलिए मैं चलती हूँ अपने Gmail account के उपर के उनका कोई email आया है या नहीं, और यहाँ पर मैंने अपना Gmail का अकाउंट open कर लिया है, तो फिलहाला भी मेरे पास कोई email नहीं आया है, लेकिन जैसी वो उनकी मेरी request रिजिस्टर हो जाएगी, तो मेरे पास यहाँ पर email आ जाएगा, confirmation email, और मेरी request के अपर कोई ना कोई action जरूर लिया जाएगा, उमीद कर अगर आप लोग कोई वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को आप लोग लाइक और शेयर करना ना भूलेंगे, मिलते हैं नेक्स वीडियो में बहुत चोपिक के साथ तब तक लिए अपना बहुत ज़दा खयाल रखिएगा, और मुझे दुआ में बहुत ज़दा याद रखिएगा, अला हाफिस